नमस्कार, lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। आज ये वीडियो थोड़ा हटके है, ये किसी विषय पर आधारित नहीं है, लेकिन ये जनरल भी है और पत्रकारिता से रिलेटेड भी है। एक बहुत ही मशहूर पत्रकार हैं जिनका नाम है nidhi razdan। इन्होंने 27 वर्षों तक NDTV में सेवाएं दी हैं। इनके साथ क्या हुआ, एक बहुत ही नॉर्मल सा जो कॉमन आदमी के साथ होता है, इनके साथ भी हुआ। दरअसल इनको एक email आया और email के बाद इन्होंने रिस्पॉन्ड करना शुरू किया और जब इनके इन्होंने उसके जवाब दिए तो इनको एक नौकरी ऑफर हुई थी, वो थी harward university में एसोसिएट प्रोफेसर की। इतनी सीनियर पत्रकार होने के बावजूद भी वो उन चालाक phishing करने वालों की बात को समझ नहीं सकी और उन्होंने उसके लिए आवेदन कर दिया। आवेदन तो छोड़िए, उन्होंने यहाँ तक कि NDTV से इस्तीफा भी दे दिया। इस्तीफा देने के बाद जब उन्हें ये ज्वाइन करने की बारी आई तो फिर लॉकडाउन शुरू हो गया, तो जो phishing करने वाले लोग थे, जो साइबर fraud उनके साथ कर रहे थे, उन्होंने बहाने बनाए कि अभी लॉकडाउन की वजह से हम ये प्रोसेस आगे नहीं कर पा रहे हैं। इससे पत्रकार को संतोष हो गया, वो भी इसको देखती रही, ठीक है। उनसे कहा गया कि जनवरी 2021 में आपकी ज्वाइनिंग कराई जाएगी, लेकिन उन्हें उनकी गतिविधियों पे थोड़ा शक हुआ। उसके बाद उन्होंने जब पूरी तरह पड़ताल की और उन्होंने डायरेक्ट harward university में बताया और उन्होंने उनको ये वो डॉक्यूमेंटेशन दिखाई, तो उन्होंने बताया कि इस तरह का कोई कम्युनिकेशन और पोस्ट harward university की तरफ से नहीं निकाली गई है। कुल मिलाकर पत्रकार ठगा सा महसूस करने लगी। अब उनके सामने कोई और रास्ता नहीं था। उन्होंने ये tweet, tweet करके बताया कि मैं phishing का शिकार हुई हूँ। ये आपके लिए जानना इसलिए ज़रूरी था कि इतनी सीनियर जर्नलिस्ट भी जब phishing का शिकार हो सकती हैं तो आम आदमी के लिए क्या होता होगा। phishing होता क्या है? दरअसल phishing क्या करते हैं कि email साइबर फ्रॉड्स जो हैं वो बहुत एक्टिव रहते हैं और आपकी निजी जानकारियाँ जैसे आपकी फ़ोन नंबर हुए, email हुए, ये सब जानने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा और दो स्टेप जाकर वो आपके credit card की डिटेल्स और आपके debit cards की डिटेल्स भी ले लेते हैं। उसके बाद कई तरह की जालसाजी हो सकती हैं। कॉमन आदमी का बैंक अकाउंट खाली कर दिया जा सकता है। हाई प्रोफाइल लोगों की निजी जानकारियों को यूज़ करके दूसरे तरह के क्राइम किए जा सकते हैं। इसी तरह nidhi razdan जो हैं उनको ये शक है कि जो उनकी निजी जानकारियां ली गई उनका कहीं ना कहीं दुरुपयोग किया गया होगा। तो जब भी कभी आप अपने email पर कोई भी लुभावना सा ऑफर देखें तो उसके चक्कर में बिल्कुल ना आए। अगर आपको आरबीआई, एसबीआई की तरफ से भी कोई बैंक की तरफ से भी कोई कुछ मिलता है तो पहले जाकर ब्रांच में वेरीफाई कर लें कि, कि ये, ये बात सच है, क्या ऐसा कोई ऑफर है भी कि नहीं। इसके अलावा और भी बहुत तरह के ऑफर्स आते हैं, जैसे साइबर fraud क्या करते हैं, नौकरी देने के नाम पर लोगों को बहुत ठगते हैं। युवा इसमें बहुत ज़्यादा शिकार होते हैं।
सबसे पहले तो आपको यही जान लेना चाहिए कि एकदम फेयर डील क्या होती है। अगर मेरे पास नौकरी है तो मैं आपको इनविटेशन, आपको इंटरव्यू के लिए बुलाऊंगी और इंटरव्यू लेने के बाद अगर मुझे उपयुक्त लगेगा तो आपको अपॉइंट किया जाएगा। इसमें दूसरी कोई बात होती ही नहीं। लेकिन जो साइबर fraud ऑनलाइन के थ्रू जो वैकेंसीज निकालते हैं वो क्या प्रलोभन देते हैं कि आप forty thousand rupees security money जमा कर दीजिए, उसके बाद आपका ये ये इतना इतना अमाउंट आपके उसमें ट्रांसफ़र होता रहेगा। ये आपको एक लैपटॉप लेने का भी प्रलोभन देते हैं कि आपकी इस सिक्योरिटी मनी से हम लैपटॉप लेंगे, आपको लैपटॉप देंगे। ना कभी लैपटॉप आता है, ना कभी वैकेंसी होती है, ना कभी सैलरी आती है। उसके बाद वो जिसने अपनी मेहनत की कमाई चालीस हज़ार रुपये कम नहीं होती, ऐसे बहुत सारे हमारे पास कॉल्स आए हैं, वो फिर घूमते रहते हैं और साइबर fraud कभी किसी की पकड़ में नहीं आते। तो इसका केवल एक ही उपाय है कि आप कभी भी किसी भी प्रलोभन में ना पड़ें। cyber crime से हमेशा सावधान रहें। जितने भी आप अपने चैनल के माध्यम से या फिर किसी भी माध्यम से आप किसी को अवेयर करना चाहें तो आप ज़रूर करें। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको चेता तो ज़रूर देगा, सावधान ज़रूर करेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।